Hello everyone, welcome back to one of video. और आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं स्ट्रक्चर ऑफ Seed के बारे में। इस वीडियो में हम जानेंगे कि Seed होता क्या है, कितने टाइप्स का होता है, Seed का स्ट्रक्चर कैसा होता है, साथ ही इसका डिस्पर्सन किस प्रकार से होता है और इसका इंपॉर्टेंस क्या-क्या है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले हम समझते हैं कि Seed होता क्या है। तो मैच्योर और फर्टिलाइज्ड ovule या मेगा स्पोरेंजियम जिसके साथ में इंटीग्यूमेंट या फिर आवरण प्रेजेंट होता है उसको ही Seed कहा जाता है। और Seed के अंदर जाइगोट से एम्ब्रियो का डेवलपमेंट होता है। Seed जो होता है वह जर्मिनेट होकर नए प्लांट का फॉर्मेशन करता है और Seed की यह एबिलिटी उसके अंदर में प्रेजेंट एम्ब्रियो के होने से ही पॉसिबल हो पाता है। Seed में उसके फॉर्मेशन के तुरंत बाद या कुछ टाइम पीरियड के बाद नए प्लांट में डेवलप होने की एबिलिटी मौजूद होती है। इसके अलावा Seed में न्यूट्रिटिव टिश्यू के रूप में एंडोस्पर्म प्रेजेंट हो सकता है। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं Seed के टाइप्स के बारे में। तो Seed को मेनली दो बेसिस पर डिवाइड किया जाता है, जिसमें से पहला है नंबर ऑफ कॉटिलेडॉन्स के बेस पर। इस आधार पर सीड्स को दो टाइप्स में क्लासिफाइड किया जाता है। पहला होता है मोनोकॉटिलेडनस Seed और दूसरा होता है डाइकॉटिलेडनस Seed. मोनोकॉटिलेडनस Seed में केवल एक ही कॉटिलेडॉन पाया जाता है, जबकि डाइकॉटिलेडनस Seed में दो कॉटिलेडॉन्स प्रेजेंट होता है। तो यह Seed का पहला टाइप हुआ जो कॉटिलेडॉन्स के नंबर के बेसिस पर डिवाइड किया गया है। दूसरा टाइप होता है एंडोस्पर्म के प्रेजेंस एंड एब्सेंस के बेसिस पर। एंडोस्पर्म के बेसिस पर भी सीड्स को दो टाइप्स में डिवाइड किया जाता है। इसमें पहला होता है एल्ब्यूमिनस Seed, जिसको एंडोस्पर्मिक Seed भी कहा जाता है। तो जैसा कि नाम से ही स्पष्ट है कि इन सीड्स में एंडोस्पर्म प्रेजेंट होता है। एल्ब्यूमिनस सीड्स में एंडोस्पर्म टिश्यू जो होता है वह मैच्योर Seed में जमा रहता है, जिसका उपयोग जर्मिनेशन के टाइम पर किया जाता है। इन सीड्स में एम्ब्रियो जो होता है वह काफ़ी छोटा होता है। दूसरा होता है एक्स एल्ब्यूमिनस Seed, जिसको नॉन एंडोस्पर्मिक Seed भी बोला जाता है। इसमें होता क्या है कि एम्ब्रियो के डेवलपमेंट के दौरान एंडोस्पर्म का उपयोग किया जाता है और मैच्योर Seed में एंडोस्पर्म नहीं पाया जाता है। तो इस पॉइंट को आप अच्छे से समझना कि एक्स एल्ब्यूमिनस Seed में एंडोस्पर्म का यूज एम्ब्रियो के डेवलपमेंट के टाइम पर किया जाता है, लेकिन एंडोस्पर्म जो होता है वह मैच्योर Seed में प्रेजेंट नहीं होता है। इस तरह के सीड्स जो होते हैं इनमें एम्ब्रियो काफ़ी हैवी होता है और इनके जो फूड मटेरियल्स होते हैं वह Seed के कॉटिलेडॉन्स में स्टोर हो जाते हैं। आफ्टर that हम बात कर लेते हैं स्ट्रक्चर ऑफ Seed के बारे में। तो Seed का जो स्ट्रक्चर होता है वह भी दो तरह से वेराइज होता है, जिसमें से पहला होता है मोनोकॉटिलेडनस और दूसरा होता है डाइकॉटिलेडनस। तो पहले हम डिटेल में समझते हैं मोनोकॉटिलेडनस Seed के स्ट्रक्चर के बारे में। तो जैसा कि मैंने पहले ही बताया कि मोनोकॉटिलेडनस Seed के पास केवल एक ही कॉटिलेडॉन प्रेजेंट होता है और इनमें Seed कोट का केवल एक ही आउटर लेयर पाया जाता है। मेज ग्रेन या फिर मक्के का जो दाना होता है वह इस प्रकार के सीड्स का सबसे अच्छा एग्जाम्पल माना जाता है और यह फ्लैट तथा ट्रायंगुलर स्ट्रक्चर के साथ में दिखाई देता है।
एक्सटर्नली अगर हम बात करें तो इसे एक लार्ज अपर एरिया और एक स्मॉल लोअर एरिया में डिफ्रेंशिएट किया जाता है। इसके अपर एरिया में एंडोस्पर्म के पोजीशन को पॉइंट किया जाता है तथा लोअर एरिया में एम्ब्रियो प्रेजेंट होता है। इसे एक प्रोमिनेंट एपिथेलियल लेयर से सेपरेट किया जाता है। इसके बाद हम मोनोकॉट सीड के स्ट्रक्चर को डिटेल से समझते हैं और देखते हैं कि इनमें कौन-कौन से कंपोनेंट्स प्रेजेंट होते हैं। तो स्टार्ट करते हैं सीड कोट से। सीड कोट जो होता है वह सीड का सबसे आउटर मोस्ट लेयर होता है और यह कुछ केसेस में फ्रूट वाल से बंधा हुआ होता है। सेल्स की दो लेयर जिसे इंटीग्यूमेंट या आवरण कहा जाता है, यही सीड कोट का फॉर्मेशन करता है। मेज का सीड मेम्ब्रेन युक्त होता है और यह फ्रूट वाल या पेरिकार्प से जुड़ा होता है। सीड कोट जो होता है यह सीड का डिफेंसिव लेयर होता है। अगला है एंडोस्पर्म। तो एक्चुअल में एंडोस्पर्म जो होता है वह टिश्यू का मल्टीट्यूड होता है जो फर्टिलाइजेशन के टाइम पर एम्ब्रियो में बनने लगता है। बेसिकली एंडोस्पर्म जो है वह मेनली दो प्राइमरी पर्पस को पूरा करता है, जिसमें से पहला है न्यूट्रिशन प्रोवाइड करना और दूसरा होता है एम्ब्रियो को प्रोटेक्ट करना। एंडोस्पर्म सेल्स काफ़ी यूनिक होते हैं क्योंकि ये ट्रिप्लॉइड फॉर्म में होते हैं और इनके हर एक न्यूक्लियस में डीएनए के तीन सेट्स प्रेजेंट होते हैं। नेक्स्ट है एम्ब्रियो। एम्ब्रियो जो होता है वह सीड का एक पार्ट होता है जो सीड के अंदर में एंडोस्पर्म और सीड कोट जैसे स्ट्रक्चर्स के द्वारा प्रोटेक्ट किया जाता है। सीड के बाकी सभी पार्ट्स के कंपेयर में एम्ब्रियो में लिपिड और लिपिड सॉल्यूबल विटामिन्स की कॉन्सेंट्रेशन सबसे ज़्यादा होती है। मोनोकॉट्स में एम्ब्रियो एंडोस्पर्म के एंड पर एक स्लॉट में प्रेजेंट होता है जिसे स्कूटलम कहा जाता है। एम्ब्रियो के एक्सिस में प्लूम्यूल, रेडिकल, हाइपोकोटाइल तथा एपिकोटाइल जैसे स्ट्रक्चर्स प्रेजेंट होते हैं जो एम्ब्रियोजेनेसिस के द्वारा नए प्लांट का फॉर्मेशन करते हैं। नेक्स्ट है कॉटिलेडॉन। तो सीड्स का एम्ब्रियोनिक लीफ या फिर कॉटिलेडॉन सबसे लार्ज स्पेस को ऑक्यूपाई करता है और यह एम्ब्रियो को न्यूट्रिएंट और प्रोटेक्शन प्रोवाइड करता है। मोनोकॉट्स में केवल एक ही कॉटिलेडॉन पाया जाता है। अगला है रेडिकल। यह एम्ब्रियो का एक रीजन होता है जो जर्मिनेशन के टाइम पर सीड से निकलता है और रूट के फॉर्मेशन को लीड करता है। मोनोकॉट्स में रेडिकल कोलोराइजा के द्वारा प्रोटेक्ट होता है और यह डाइकोट्स में नहीं पाया जाता है। नेक्स्ट है हाइपोकोटाइल। हाइपोकोटाइल सीड का वह रीजन होता है जो कॉटिलेडॉन्स के नीचे और रेडिकल के ऊपर में पाया जाता है। यह प्लांट का पहला स्ट्रक्चर होता है जो सॉइल से निकलता है और फाइनली यह स्टेम का एक हिस्सा बन जाता है। हाइपोकोटाइल रेडिकल के साथ मिलकर एपिकोटाइल के लिए रास्ता बनाता है क्योंकि एपिकोटाइल की सेल्स काफ़ी डेलिकेट होती है और ये डेवलपमेंट के टाइम पर डैमेज हो सकता है। अगला है epicotyl. Epicotyl region seed leaves के स्टॉक के ऊपर में प्रेजेंट होता है और ये प्लांट के जर्मिनेशन के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण होता है। यह रीजन स्टेम के ग्रोथ को कंट्रोल करता है जो मिट्टी की सतह से ऊपर तक फैला होता है। एपिकोटाइल में हाइपोजियल टाइप का जर्मिनेशन पाया जाता है, जो एम्ब्रियो के अदर पार्ट्स के कंपेयर में तेजी से ग्रो करता है। नेक्स्ट है एल्यूरॉन लेयर। तो मोनोकॉट्स के एंडोस्पर्मिक सीड्स में जो एंडोस्पर्म प्रेजेंट होता है वह एक special single cell thick layer से घिरा होता है, जिसको एल्यूरॉन लेयर कहा जाता है। इस एल्यूरॉन लेयर का मेन फंक्शन होता है सीड के अंदर क्लोज एम्ब्रियो को न्यूट्रिशन प्रोवाइड करना, और यह कुछ ऐसे एंजाइम्स का सिक्रीशन करता है जो सीड के जर्मिनेशन प्रोसेस में हेल्प करता है। ये तो हुआ कंप्लीट मोनोकॉटिलिडनस सीड के स्ट्रक्चर के बारे में। अब इसके बाद हम बात कर लेते हैं डाइकॉटिलिडनस सीड के स्ट्रक्चर के बारे में। तो डाइकॉटिलिडनस सीड को ऐसे सीड के रूप में डिफाइन किया जा सकता है जिसमें दो एम्ब्रियोनिक लीव्स या फिर दो कॉटिलेडॉन्स प्रेजेंट होता है। बीन्स, पीस, आमंड्स जैसे कुछ प्लांट्स के एग्जाम्पल हैं जिनमें डाइकॉट सीड पाया जाता है। ज़्यादातर डाइकॉट सीड्स जो होते हैं वे सिमेट्रिकल होते हैं और इन्हें दो बराबर भागों में विभाजित किया जा सकता है। डाइकॉट्स में एंडोस्पर्म आमतौर पर रिड्यूस या फिर कम हो जाता है और कुछ केसेस में तो यह पूरी तरह से ही एब्सेंट हो सकता है। एम्ब्रियो के चारों तरफ एक्स्ट्रा शीथ या आवरण के एब्सेंट होने के आधार पर डाइकॉट सीड्स को और भी अधिक डिफ्रेंशिएट किया जा सकता है। इसके बाद हम डाइकॉट सीड के स्ट्रक्चर को भी डिटेल से समझते हैं और देखते हैं कि यह कौन-कौन से पार्ट से मिलकर बना होता है। तो इसे समझने के लिए हम बीन के सीड का यूज़ करते हैं और स्टार्ट करते हैं इसके सीड कोट से। तो जैसा कि मैंने पहले बात किया था कि सीड कोट जो होता है वह सीड का प्रोटेक्टिव लेयर होता है और यह ovule के इंटेगुमेंट या फिर आवरण के डेवलपमेंट से तैयार होता है। डाइकॉट सीड्स में सीड कोट को आउटर कवरिंग टेस्टा तथा इनर कवरिंग टेगमेंट में डिवाइड किया जा सकता है। टेस्टा जो होता है वह डाइकॉट सीड के दो लेयर्स में से एक है और यह सीड कोट के आउटर लेयर के रूप में कार्य करता है। टेस्टा का मेन फंक्शन होता है सीड के डिस्पर्सन के टाइम पर सीड के एम्ब्रियो को मैकेनिकल डैमेज तथा डिहाइड्रेशन से प्रोटेक्ट करना। अगर हम टेगमेंट की बात करें तो यह डाइकॉट सीड का दूसरा सीड लेयर होता है और यह सिर्फ डाइकॉट सीड्स में ही पाया जाता है। टेगमेन जो होता है वह ovule के इनर इंटेगुमेंट के डिफरेंट लेयर के द्वारा बनता है और इसका मेन फंक्शन होता है सीड के इंटरनल पार्ट्स को प्रोटेक्ट करना। नेक्स्ट है माइक्रोपाइल। माइक्रोपाइल एक छोटा सा छिद्र या पोर होता है जो हाइलम के ऊपर की तरफ में पाया जाता है। यह सीड के जर्मिनेशन में बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है क्योंकि सीड को भिगोने पर वाटर का एब्जॉर्प्शन मेनली माइक्रोपाइल के माध्यम से ही होता है। माइक्रोपाइल जो होता है वह वाटर के एब्जॉर्प्शन के साथ साथ रेस्पायरेशन और गैसों के एक्सचेंज में भी काफ़ी हेल्प करता है। अगला है हाइलम। यह सीड कोट पर एक निशान होता है जिसके माध्यम से जो डेवलपिंग सीड्स होते हैं वे फ्रूट से जुड़े होते हैं। नेक्स्ट है कॉटिलेडॉन। तो डाइकॉट प्लांट्स में कॉटिलेडॉन्स फोटोसिंथेटिक होते हैं और ये फंक्शनली प्लांट के लीव्स के समान होते हैं। डाइकॉट्स में दो कॉटिलेडॉन्स पाया जाता है जिसमें पर्याप्त फूड मटेरियल प्रेजेंट होते हैं। डाइकॉट्स में कॉटिलेडॉन डेवलपमेंट के अर्ली स्टेज में एम्ब्रियो को न्यूट्रिशन प्रोवाइड करता है। नेक्स्ट है प्लूम्यूल। यह सीड एम्ब्रियो का एक पार्ट होता है जो लीव्स और स्टेम्स जैसे वेजिटेटिव पार्ट्स के साथ सूट में डेवलप होता है। मतलब प्लूम्यूल जो है यही सूट का फॉर्मेशन करता है। अगला है रेडिकल। तो रेडिकल एम्ब्रियो का एक रीजन होता है जो जर्मिनेशन के टाइम पर सीड से बाहर निकलता है और यह रूट का फॉर्मेशन करता है। रेडिकल वाटर तथा न्यूट्रिएंट्स को एब्जॉर्ब करता है और इन्हें पत्तियों को फोटोसिंथेसिस इनिशिएट करने के लिए सप्लाई करता है। तो ये भी हो गया कंप्लीट डाइकोटिलेडनस सीड के स्ट्रक्चर के बारे में। इसके बाद हम बात कर लेते हैं सीड के डिस्पर्सन के बारे में। तो इसमें पहला है सीड डिस्पर्सल बाय वाइंड, जिसको एनिमोकोरी भी कहा जाता है। तो इस तरह के सीड्स जिनका फैलाव वायु या फिर एयर्स के द्वारा होता है, ये सीड्स काफ़ी हल्के होते हैं और इनमें विंग्स प्रेजेंट होते हैं। साथ ही इनमें पैरासूट मैकेनिज्म पाया जाता है, जिसमें हेयर लाइक एपरेटस मौजूद होते हैं जो सीड को हवा में उड़ने में हेल्प करते हैं। दूसरा है सीड डिस्पर्सल बाय वाटर, जिसको हाइड्रोकोरी भी कहा जाता है। तो ऐसे सीड्स जिनका फैलाव वाटर या फिर पानी के द्वारा होता है, इस तरह के सीड्स में वाटरप्रूफ सेल्स पाया जाता है। साथ ही इनमें फ्लोटिंग को सपोर्ट करने के लिए सीड्स में एयर पॉकेट्स भी प्रेजेंट होता है और इसके अलावा इन सीड्स में फूड स्टोरेज भी पाया जाता है। अगला है सीड डिस्पर्सल बाय एनिमल्स, इसको जूकोरी भी कहा जाता है। इस तरह के जो सीड्स होते हैं ये काफ़ी स्टिकी होते हैं, जो एनिमल्स के बॉडी पार्ट्स के साथ में चिपक जाते हैं और एक जगह से दूसरे जगह तक पहुंचते हैं। इसके अलावा इन सीड्स से फ्लेसी या फिर एडिबल फ्रूट्स प्राप्त होता है। साथ ही इस प्रकार के सीड्स में हुक लाइक स्ट्रक्चर भी प्रेजेंट होता है। नेक्स्ट है सीड डिस्पर्सल बाय एक्सप्लोजन, जिसे ऑटोकोरी भी कहा जाता है। इसमें एक्सप्लोजन का शाब्दिक अर्थ होता है फुल एनर्जी के साथ में फूटना। इस केस में फल जैसे जैसे पकता है यह अपने बीजों को बाहरी वातावरण में फेंक देता है। इस तरह का सीड डिस्पर्सन मेनली उन प्लांट्स में पाया जाता है जिनमें पॉड्स प्रेजेंट होते हैं। आफ्टर दैट हम बात कर लेते हैं सीड के कुछ इंपॉर्टेंस के बारे में। तो सीड जो है यह ह्यूमंस, एनिमल्स और बाकी लिविंग बींग्स के लिए एक इम्पोर्टेंट फूड सोर्स है। अगर हम पूरे विश्व की बात करें तो टोटल फूड का लगभग 95% पार्ट सिर्फ बीजों से ही प्राप्त होता है। बीजों की लगभग 250 प्रजातियां ऐसी है जिनका उपयोग ह्यूमंस और एनिमल्स के द्वारा भोजन के रूप में किया जाता है। बीजों का उपयोग बहुत सारे इंडस्ट्रियल प्रोडक्ट्स को तैयार करने में भी किया जाता है, जैसे सरसों और नारियल के तेल को सरसों तथा नारियल के बीज और फल से प्राप्त किया जाता है। कुछ केसेस में सीड्स और उनके प्रोडक्ट्स का यूज़ मेडिसिन्स के अच्छे सोर्स के रूप में किया जाता है। एग्जाम्पल के लिए कुनैन जो होता है वह मलेरिया के ट्रीटमेंट में यूज़ किया जाता है, जिसको सिनकोना के बीजों से प्राप्त किया जाता है। इनके अलावा सीड्स जो होते हैं वह वेजिटेटिव ऑयल्स के प्राइमरी सोर्स होते हैं, जो टोटल ऑयल का लगभग 55% सप्लाई को पूरा करते हैं। कुछ सीड्स ऐसे होते हैं जिनका उपयोग पेय पदार्थ के रूप में भी किया जाता है। इसका उदाहरण है कॉफ़ी। सो आई होप कि सीड्स से रिलेटेड यह वीडियो आपको समझ में आ गया होगा। मिलते हैं अगले वीडियो में एक और टॉपिक के साथ। तब तक के लिए थैंक यू सो मच।